नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास Z5 है या फिर z7 है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, iQOO का फ़ोन होना चाहिए। तो iQOO के किसी फ़ोन में OTG अगर आपका काम नहीं कर रहा है या OTG को कैसे चला सकते हैं, यही वीडियो में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं आपको OTG connect करके दिखा देता हूं। यहाँ पे मैंने OTG connect कर लिया है। जैसे ही आप कनेक्ट करोगे OTG, इसके बाद आप ये उम्मीद करते हो कि कुछ यहाँ पे आना चाहिए, लेकिन OTG connect करने के बावजूद भी आपको कोई भी यहाँ पे ऑप्शन वगैरह नहीं दिखता है। तो आपको क्या करना होगा, OTG connect करने से पहले आपको चले जाना होगा मोबाइल के सेटिंग पे, और सेटिंग पे जा कर के ना आपको यहाँ पे देख सकते हो नेटवर्क इंटरनेट है और यहाँ पे ब्लूटूथ डिवाइस ये सब है। तो आपको क्या करना है ना, ये वाला जो ब्लूटूथ डिवाइस वाला है ना, ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्शन, इस पे जाके OTG को ऑन कर लेना होगा और यहाँ पे आपको OTG अप कनेक्ट करना है। तो जब आप वो इसको ऑन करने के बाद OTG को कनेक्ट करोगे तो आप देखोगे कि यहाँ पे आपका USB drive आ गया है और इस पे टाइप करोगे तो यहाँ पे फाइल्स के थ्रू या आपका जो ओरिजिनल फाइल है इसके थ्रू, किसी के थ्रू आपको ओपन करने के लिए बोला जाएगा। तो जस्ट ऑन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे फाइल्स के थ्रू मैं आ चुका हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपको यहाँ पे आ, ये देखो आपका ये न्यू वॉल्यूम है और यहाँ पे आपका फ़ोन का स्टोरेज है। तो यहाँ पे न्यू वॉल्यूम पे चला जाता हूँ तो ये जो आपको फाइल दिख रहा है ये सारा OTG का फाइल है। अब यहाँ पे ये भी बताऊँगा कि काम नहीं कर रहा तो कैसे फिक्स करना है। तो आपको यहाँ पे देख सकते हो DCIM में कुछ फ़ोटो हैं। अगर आपको OTG से उठा करके इंटरनल में डालना है तो यहाँ से इस तरह से जाओ, थ्री डॉट पे जाओ और कॉपी करो या फिर मूव करो। तो कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करोगे तो यहाँ पे अब आपको ऐसे जाना है और अपने इंटरनल में जाना है और आपको यहाँ पे DCIM में जाना है, कैमरा में जाना है, या फिर किसी कहीं एक फ़ोल्डर नया सेलेक्ट इस तरह से फोल्डर भी बना सकते हो। कहीं भी फोल्डर जब बना दोगे तो फोल्डर खुल जाएगा। इसके बाद कॉपी कर देना है। तो आप OTG से डेटा कॉपी कर चुके हो। इसी तरह से आप यहाँ पे अगर इंटरनल में से कोई फाइल कॉपी करना है तो DCIM में जाओगे, ऐसे फ़ोटो में जाओगे, क्योंकि DCIM में आपके सारे फ़ोटोज़ वीडियोज़ होते हैं, अलग-अलग फोल्डर होते होंगे उसमें। जैसे कि आपने कोई ऐप अगर इंस्टॉल कर रखा है ओपन कैमरा, तो ओपन कैमरा का एक फोल्डर होगा। तो यहाँ से ऐसे आपको चेक मार्क कर लेना है जितने आइटम को मूव करना है या कॉपी करना है। मूव करोगे तो यहाँ से हट के यहाँ चला जाएगा। तो मैं कॉपी कर लेता हूँ। तो कॉपी करोगे फिर से ये ट्रिपल लाइन पे जाओगे और न्यू वॉल्यूम पे जाओगे। न्यू वॉल्यूम आपका ये है। आप चाहो तो यहीं पे कोई फोल्डर क्रिएट करके इस तरह से, जैसे न्यू फोल्डर मैंने क्रिएट कर दिया। और न्यू फोल्डर जब क्रिएट करोगे ना तो ये फोल्डर आपके इसमें ये आ जाएगा, देखो है ना, यहाँ पे कॉपी कर दोगे तो ये हो जाएगा। अब सवाल ये रहा है कि अगर आपका OTG काम नहीं कर रहा तो, तो देखो OTG अगर आपका काम नहीं कर रहा है तो यहाँ पे आप चाहो तो मेरी USB fix वाली वीडियो को देख लीजिएगा। जैसे कि आप कंप्यूटर वगैरह में डेटा ट्रांसफ़र करते हो तो आपका USB काम नहीं करता है, USB tethering काम नहीं करता है, तो वो वीडियो को देख लीजिएगा, उससे आपका ये फिक्स हो जाएगा। लेकिन एक चीज़ बता दूं कि कई बार क्या होता है ना कि ये जो USB होता है ये आपका करप्टेड होता है, या फिर किसी दूसरे मोबाइल में आपका बेशक से आ जाए लेकिन हो सकता है आपके मोबाइल में शो ना करे। तो आपको ना इसको कंप्यूटर में लगाना है और कंप्यूटर में लगा करके इसको डिफ़ॉल्ट मोड में या फिर NTFS file format mode choose कर लेना है आपको, NTFS।
और इसके बाद इसको फॉर्मेट कर देना है। इसके बाद जब लगाओगे ना फर्स्ट टाइम तो इसमें इस मोबाइल के अनुरूप एंड्रॉयड के फोल्डर बन जाएंगे और फिर ये जो फाइल सिस्टम फॉर्मेट होगा ये एंड्रॉयड को सपोर्ट करेगा, फिर यहाँ पे शो कर जाएगा। और अगर आपको इसकी वीडियो देखनी है तो मेरे चैनल टेक नेक्स्टर पे इसकी वीडियो मैंने डाल रखी है, आप उस पर विजिट करके देख सकते हैं बारीकी से। ओके, तो इस तरह से आप OTG का इस्तेमाल कर सकते हो और कुछ समझ में नहीं आया हो तो आप वीडियो को रिवाइंड कर लीजिएगा। कोई क्वेरी हो तो आप इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट डीएम भी कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।